अगर आप laptop, कंप्यूटर, pc, डेस्कटॉप कुछ भी अगर आप यूज़ करते हो तो फिर इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखो, क्योंकि ये एक ऐसा प्रॉब्लम है जो हर किसी के साथ कभी ना कभी होता ही है। देखो, अक्सर देखा जाता है कि जब भी हम अपने laptop, pc, कंप्यूटर में जब भी हम काम कर रहे होते हैं ना, तो गलती से हमसे कोई डेटा जो है डिलीट हो जाता है, या फिर अगर आपका फाइल किसी और के कंप्यूटर में है वहाँ से अगर उसने गलती से डिलीट कर दिया हो, या फिर अगर आपका जो है जो भी स्टोरेज डिवाइस आप यूज़ करते हो, चाहे वो हार्ड डिस्क ड्राइव हो, एसएसडी हो या फिर एम डॉट टू हो, अगर वो क्रैश हो जाता है, क्योंकि देखो ये चीज़ ना मेरे हाथ में है ना ये आपके हाथ में है, वो कभी भी आपका जो है स्टोरेज डिवाइस कभी भी क्रैश हो सकता है, कभी भी वो ख़राब हो सकता है। तो हो सकता है कि आप कोई इंपॉर्टेंट काम कर रहे हो, कोई भी फाइल आपका डेटा उस, उस स्टोरेज डिवाइस में हो और उसी टाइम आपका वो डिवाइस आपका ख़राब हो गया हो, तो उस समय अगर आपको वो डेटा रिकवर करना पड़ता है तो आपको किसी जो है कंप्यूटर रिपेयरिंग वाले शॉप जो है वहाँ पे जाना पड़ता है, या फिर किसी प्रोफेशनल के पास जाता है कि जो कि आपको डेटा रिकवर करके आपको वो दे। अब यहाँ पे परेशानी ये आता है कि वो आपसे जो है बहुत ही ज़्यादा हाई अमाउंट चार्ज करते हैं आपके डेटा को रिकवर करने का, और इसके साथ साथ आपका जो है प्राइवेसी भी हैम्पर होता है, क्योंकि देखो वो आपका डेटा वो रिकवर करने के साथ साथ आपके उस स्टोरेज डिवाइस में और भी क्या क्या चीज़ें हैं वो सारा चीज़ भी वो देख सकता है। तो क्या कोई एक ऐसा तरीका है कि जिससे आप घर बैठे ही अपना डेटा को आप रिकवर कर सकें? अगर आपका कोई भी फाइल अगर आपका डिलीट हो गया हो, या फिर कोई भी वीडियो का फॉर्मेट आपसे ख़राब हो गया हो, या फिर वो वीडियो का फॉर्मेट आपसे प्ले नहीं हो रहा हो उसको रिपेयर करना हो, या फिर आपका कोई भी स्टोरेज डिवाइस अगर क्रैश हो गया हो उससे अगर आपको डेटा रिकवर करना है, तो कैसे आप इसको घर बैठे आराम से कर सकते हैं। जी हाँ, ये एक ऐसा एक सॉफ्टवेयर है जिससे कि बहुत ही ईजिली आप घर बैठे कोई भी डेटा को आप रिकवर कर सकते हैं। वो है वंडरशेयर के तरफ से आने वाला Recoverit सॉफ्टवेयर, जो कि बहुत ही ईजी टू यूज़ सॉफ्टवेयर है। बहुत ही इसको यूज़ करना बहुत ही आसान है, और आप इसको घर बैठे ही कोई भी डेटा अगर आपके कंप्यूटर से, laptop से अगर डिलीट हो गया हो, या फिर कोई भी अगर आपका जो है आपका स्टोरेज डिवाइस अगर ख़राब हो गया हो और वहाँ से अगर आपको डेटा रिकवर करना है, तो सारे चीज़ आप बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। कैसे कैसे करना है, कैसे डाउनलोड करना है, हर एक चीज़ मैं आपको मैं बताऊंगा। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, ऑनलाइन आप देखोगे बहुत सारे जो है आपको फ्री सॉफ्टवेयर आपको देखने को मिल जाएंगे जो कि दावा करते हैं कि आपका वो डेटा रिकवर करके देंगे, लेकिन वो कभी ऐसा होता नहीं है, वो आपका डेटा रिकवर आपको नहीं करके देते हैं। आपको एट द एंड आपको किसी प्रोफेशनल के पास जाना ही पड़ता है जो कि आपसे बहुत ही हाई अमाउंट चार्ज करता है डेटा को रिकवर करने का। तो बहुत ही ईजी, बहुत ही आसान तरीके से अगर आपको डेटा रिकवर करना है, कैसे कैसे करना है, स्टेप बाय स्टेप जानना है, तो फिर इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखते रहिए। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक ज़रूरी बात, अगर आप नीचे दिए हुए लिंक से अगर इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करते हैं तो आपको अमेज़न की तरफ से थ्री हंड्रेड डॉलर का गिफ्ट वाउचर मिल सकता है। इसके साथ साथ वंडरशेयर की तरफ से आने वाला Recoverit सॉफ्टवेयर का एक साल का लाइसेंस भी आपको मिल सकता है।
जैसे कि आप देख पा रहे हैं, हमने वंडरशेयर की तरफ से आने वाला Recoverit सॉफ्टवेयर को हमने ओपन कर लिया है। और जब आप इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करोगे तो आपके पास जो है इस तरह का आइकन आपका बनकर आएगा। तो इसको हम साइड में रख देते हैं। तो देखो इसका फर्स्ट ऑप्शन जो है हार्ड ड्राइव एंड लोकेशन है, यानी कि अगर आप जो है अपने हार्ड ड्राइव से कोई भी फाइल को अगर रिकवर करना चाहते हो तो बहुत ही ईजिली आप रिकवर कर सकते हो, चाहे वो सी ड्राइव हो, डी ड्राइव हो, recycle bin हो, डेस्कटॉप में आपने रखा हो, या फिर आपका जो है कोई भी सिलेक्टेड फोल्डर से आपने जो है डिलीट आपने किया हो, या फिर गलती से आकर आपका कोई भी फाइल अगर डिलीट हो गया हो, ठीक है। अगर मान लो कोई सिलेक्टेड फोल्डर से करना है तो कैसे करना है, देखो जैसे सिलेक्ट फोल्डर यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखो सी ड्राइव आ गया, डी ड्राइव आ गया, यानी कि आपका जहाँ पे जो आपको जो है फोल्डर है वहाँ से आप कर सकते हो। मान लो जैसे ये आपका जो है कैनन का ये फोल्डर है, यहाँ से मुझे है डेटा मुझे रिकवर करना है, तो इस फोल्डर को सिलेक्ट करके जैसे ही मैं ओके प्रेस करूँगा तो वैसे ही यहाँ पर ये जो है ये आपका जो है डेटा रिकवर करना आपको जो है शुरू कर देगा। तो इस तरह से जो है इसको हंड्रेड परसेंट कंप्लीट होने देना, और जब ये हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो जाएगा तो ये जो आपका जो फोल्डर रहेगा, फोल्डर के अंदर में ही आपको जो है वो ऑप्शन यानी कि जो भी डिलीट किया रहेगा फाइल रहेगा वो आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो अभी मैं आपको जो है इस अभी जो है आपके सामने डिलीट करके मैं दिखाता हूँ और कैसे रिकवर होता है मैं आपको मैं दिखाता हूँ, ताकि आपको पता चल जाए कि कैसे ये काम करता है। तो इसको हम स्टॉप करते हैं, इसको हमको ज़रूरत नहीं है, इसको हम बैक करते हैं। अब हम आपको बताएंगे कि किस तरह से आप जो है ईजिली आप कर सकते हो। देखो सबसे पहले हम जो है कोई भी डेटा हम डिलीट करते हैं तो देखो ये वाला जो है वीडियो है, इस वीडियो को हम पहले डिलीट करेंगे और इस वीडियो को डिलीट करने के बाद फिर हम इसी वीडियो को हम रिकवर करेंगे और रिकवर करके देखेंगे कि, कि ये वीडियो हमारा रिकवर होता है कि नहीं होता है। तो ये वीडियो है, आप ठीक से देख लो, इसी वीडियो को हमको जो है रिकवर करना है। अब देखो इस तीनों चीज़ों को जो है मान लो हम इसको जो है डिलीट करते हैं, यहाँ से हमने इसको डिलीट किया और ये येस किया। अब देखो ये हमारे यहाँ से डिलीट हो चुका है। अब ये डिलीट हो चुका है तो अब ये जाएगा कहाँ पर, ये अब जाएगा ये recycle bin में। अब वापस हम जो है recycle bin में क्लिक करते हैं और हम इसको recycle bin से भी यहाँ से हमको इसको डिलीट हम कर देते हैं। मान लो यहाँ से भी हमने इसको डिलीट कर दिया, ठीक है, यहाँ पे यस कर दिया, डिलीट हो गया। अब जैसा कि आपने देखा हमने ये तीन फाइल को हमने डेस्कटॉप से भी डिलीट किया और यहाँ से डिलीट होने के बाद ये, ये recycle bin में चला गया, वहाँ से भी हमने इसको डिलीट किया। अब हमको जो है डेस्कटॉप से हमको रिकवर करना है तो हम डेस्कटॉप में क्लिक करेंगे और यहाँ पे इसको हम स्कैन करेंगे। इसको आपको हंड्रेड परसेंट तक स्कैन होने देना है और उसके बाद ही आप जितने भी फाइल जो आपने यहाँ से डिलीट किया है आप उसको जो है ईजिली आप जो है रिकवर आप कर पाएंगे। तो इसको हम हंड्रेड परसेंट होने तक का वेट करते हैं। अब आप जैसे कि देख पा रहे हैं ये हंड्रेड परसेंट होने ही वाला है, तो चलिए हंड्रेड परसेंट होने देते हैं। चलिए देखिए अब ये हंड्रेड परसेंट हो चुका है ये, और इसको हम ओके करते हैं। अब देखो हमारा जो भी फाइल हमने डिलीट किया था वो हमको यहाँ पे मिलने वाला है। अब चलिए देख लेते हैं कैसे मिलेगा। आप चाहे तो फाइल के लोकेशन में डायरेक्ट जाके सर्च कर सकते हो या तो फिर फाइल टाइप में भी जाके आप सर्च कर सकते हो। अगर आपको फोल्डर पता है तो डायरेक्ट वहाँ से जाके देख सकते हो, लेकिन हमको जो है यहाँ से हमको सर्च करना है। तो चलो हम यहाँ पे हम सर्च करते हैं। जो हमारा पहला जो वीडियो था उसका नाम था शॉर्ट वीडियो, तो देखो अब जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये वही वीडियो है जो हमने यहाँ पे डेस्कटॉप से डिलीट किया था और डिलीट करने के बाद ये recycle bin में गया था और वहाँ से हमने डिलीट किया था। अब यहाँ से आप जो है इसको प्रीव्यू भी देख सकते हो कि हमारा वही वीडियो रिकवर हुआ है कि कोई और वीडियो। तो उसको चेक करने के लिए आपको यहाँ पे जो है पहले यहाँ पे अनचेक रहेगा, इसको आपको जो है से चेक करना है और यहाँ पे जो है आपको डबल क्लिक करना है, ठीक है। डबल क्लिक करने के बाद अब देखो इसको मैं पॉज कर दे रहा हूँ। तो ये देखो ये ही वो वीडियो आपने देखा होगा जो हमने डिलीट किया था, ये हमारा रिकवर हो चुका है। इसको रिकवर वाला ऑप्शन में यहाँ पे आपको जो है क्लिक करना है। तो जैसे आप जो है रिकवर वाले ऑप्शन में क्लिक करोगे तो आपसे पूछेगा कि आपको इस फाइल को आपको कहाँ पे आपको यानी रिकवर करके आप कहाँ पे रखोगे आप। तो उसके लिए जो है आप यहाँ पे एक अलग से आप फोल्डर भी बना सकते हो, या मान लो जैसे Windows 10 हो गया या कुछ भी थंबनेल हो गया, कुछ भी आप जो है एक अलग से फोल्डर भी किसी के अंदर आप बना सकते हो। तो देखो जैसे कि न्यू फोल्डर है, तो यहाँ पे हमने जो है इसी फोल्डर के अंदर और एक हमने फोल्डर बनाया और यहाँ पे हमने मान लो हम लिख देते हैं रिकवर, ठीक है, रिकवर थ्री फाइल्स। ये हमारा जो है फोल्डर हमने बनकर तैयार हो गया है। अब इसी फोल्डर के अंदर ये वाला जो हमने जो रिकवर किया है वीडियो इसमें चला जाएगा। देखो अब रिकवर में हम क्लिक करते हैं, अब आपके पास ये डायरेक्ट ये वाला पेज आ जाएगा, यानी कि आप यहाँ पे यहाँ पे जो देख रहे हो यहाँ पे डायरेक्ट क्लिक करके भी उस फाइल को एक्सेस कर सकते हो। लेकिन अगर आपने जो फोल्डर जो बनाया था, नया क्रिएट किया था, जिस फोल्डर के अंदर अंदर आपने जो रिकवर वाला जो वीडियो था आपने उसमें डाला था, वहाँ से भी आप देख सकते हो। तो उसके लिए आपको पता है कि हमने जो है डी ड्राइव में हमने किया था, तो डी ड्राइव में हमने जो है न्यू फोल्डर करके फोल्डर था, जैसे यहाँ पे देखो न्यू फोल्डर करके फोल्डर है, उसके अंदर में हमने बनाया था। तो देखो ये वाला है, ये देखो रिकवर थ्री फाइल्स, ये वाला जो है यहाँ पे भी क्लिक करके आप डायरेक्ट जो है उस फाइल को एक्सेस कर सकते हो। लेकिन अगर आप जो है इतना अंदर में आप नहीं जाना चाहते हो, डायरेक्टली आप एक्सेस करना चाहते हो, तो यहाँ पे जो पेज खुलेगा इसको भी आप डायरेक्ट क्लिक करोगे, ठीक है। तो ये क्लिक करोगे तो देखो ये वाला फोल्डर यहाँ, यानी कि ये वाला जो वीडियो है आगे है जो हमने डिलीट किया था, गलती से डिलीट हो गया था। तो ईजिली आपने इस तरह से जो है आप अपने जो है कोई भी डिलीटेड फाइल को आप जो है ईजिली आप रिकवर अप कर सकते हैं। अब चलिए देख लेते हैं कि अगर आपका कंप्यूटर क्रैश हो गया हो तो वहाँ से आप कैसे करोगे। तो देखो सेकंड ऑप्शन जो है यहाँ पे सिस्टम क्रैश कंप्यूटर का ऑप्शन है, इसमें आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखो अगर आपका कंप्यूटर बूट नहीं होता है या फिर अगर आपके कंप्यूटर में ब्लू स्क्रीन ऑफ डेथ आता है, आपको भी पता है कि कंप्यूटर हमारा जो है पूरा ब्लू हो जाता है, फिर हमारा कोई काम नहीं करता, हम कोई भी फाइल हम एक्सेस नहीं कर सकते हैं, या फिर ब्लैक स्क्रीन ऑफ डेथ आ जाता है कि यानी कि पूरा ब्लैक स्क्रीन आ जाता है, साइड में सिर्फ डॉट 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 जो है ब्लिंक होते रहता है। तो उस केस में भी आप जो है ईजिली अपने ड्राइव में जो भी अपने डेटा रखा है उसको आप जो है ईजिली आप रिकवर कर पाओगे। अब इसके बाद वाला जो ऑप्शन आता है वो है एडवांस वीडियो रिकवरी ऑप्शन। इसमें देखो, इसमें आप जो है कोई भी अगर आप जो फाइल जो है जो बहुत ही हिडन वीडियो है उसको आप जो है खोजना चाहते हो, आपको नहीं मिल रहा है, या फिर कोई भी अगर आप 4K या फिर 8K का वीडियो अगर आप जो है रिकवर करना चाहते हो, या फिर कोई भी वीडियो किसी भी आप डिवाइस से अगर आप मान लो डीएसएलआर है, आपका डिजिटल कैमरा है, आपका ड्रोन है, या फिर माइक्रो SD card है, या कुछ भी है, या फिर मान लो मोबाइल फ़ोन में आपने रखा हो और आपका जो भी कोई डेटा आपके जो है माइक्रो SD card में है, तो वो भी वहाँ से भी आप जो है डेटा आप इजीली रिकवर कर सकते हो। अब यहाँ पे देखो लास्ट ऑप्शन है करप्ट वीडियो रिपेयर। इसमें क्लिक करके क्या होगा, कोई भी अगर आपका जो है वीडियो का फाइल जो है करप्ट हो गया हो, या फिर मान लो अक्सर आपने देखा होगा कि कभी हम वीडियो रिकॉर्डिंग करते करते अचानक हमारा जो है कैमरा शट डाउन हो जाता है, बैटरी लो हो जाता है, जिस वजह से हमारा पर्टिकुलर वो वीडियो का फाइल जो है हमारा करप्ट हो जाता है, वो हमारा खुलता नहीं है। या फिर कोई भी फाइल हम जब भी कोई प्रीमियर प्रो में या फिर आफ्टर इफेक्ट में कोई भी वीडियो हम अगर हम एक्सपोर्ट करते हैं, रेंडर करते हैं, तो कभी-कभी जो है वो फाइल जो है करप्ट हो जाता है। तो उस फाइल को जो है ठीक करने के लिए आपको जो है यहाँ पे बस जो है ऐड वीडियो में क्लिक करना है और ऐड वीडियो में क्लिक करके आपने जिस भी फोल्डर में यानी कि जहाँ भी आपको वो करप्ट फाइल रहेगा आपका, यानी कि जो भी आपका वीडियो खुल नहीं रहा होगा, उस फाइल को आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है और सिलेक्ट करके आपको जो है यहाँ पे भी आपको जो है स्कैन करना पड़ेगा वो पहले के जैसे। तो यहाँ पे भी आपको जो है उस तरह से भी आप जो है पूरा चीज़ आप जो है रिकवर अप कर सकते हो। वंडरशेयर की तरफ से आने वाला Recoverit सॉफ्टवेयर का लिंक मैं आपको इस वीडियो के नीचे मैं आपको मैं दे दूंगा, जहाँ से आप डायरेक्ट डाउनलोड करके आप जो अपने फाइल को आप रिकवर कर सकते हो। अगर आप फ्री ट्रायल लेना चाहते हो तो यहाँ से भी क्लिक करके आप जो है फ्री ट्रायल आप ले सकते हो, या फिर अगर आप जो है इसको जो है परचेज़ करना चाहते हो तो ईजिली आप जो है इसको परचेज़ करके आप जो है कोई भी फाइल को जो है आप जो है इसको रिकवर कर सकते हो। यहाँ पे देख रहे हो आपकी स्क्रीन के सामने में जो है इसका फ़ीस आ गया है। यहाँ से डायरेक्ट आप अपने जो है क्रेडिट कार्ड से या डेबिट कार्ड से पेमेंट करके आप जो है इसका लाइसेंस आप ले सकते हो और लेके आप कोई भी फाइल को आप जो ईजिली आप जो है रिकवर आप कर सकते हो।